क्रूसिफरस वेजिटेबल्स जो होती हैं उनको थाइरोइड के केस में अवाइड करने को बोला जाता है कुरूसिफरस वेजिटेबल्स का मतलब आपकी ब्रॉकली पत्ता गोबी फूल गोबी रैट कैबेज फैबेज ठैबेज सारी उस वेजिटेबल्स है वो सारी और सोया बीन, सोया बीन को भी, सौय को भी मना किया जाता है But then, the truth is, सचाहई यह है, कि उसमें बोलते हैं कि गोईट्रोजन्स है, उससे गोईटर होता है, लेकिन, जी रहाआ, उसमें गोईट्रोजन्स है, लेकिन, किंटुप, परंटु rapport, सचाहई यह है, कि जब आप उसे पका लेते हो, उसके सारे गॉइटरोजन्स हो जाते हैं, फुस, येस, नेस तो नाबूत हो जाते हैं, खतम हो जाते हैं, ना के बराबर हो जाते हैं, कि आपका थाइरोइड पे कोई फरक नहीं पड़ेगा, आप उसे खा सकते हो, पका के, तो ये सारी चीजे cruciferous vegetables कच्छे नहीं खाने हैं कच्छे कहां होंगे Chinese food में अध कच्छे होते हैं तो पका के खाओ और सोया बीन को सही से पका के खाओ और बाकी सब खा सकते हो कोई चिंटा नहीं करनी है आपको यह बेसिक है